आज जब मैं सोकर उठी तो मेरा किसी बात पे मूड ख़राब हो गया, जिसकी वजह से जो डेली रूटीन मैं सात महीने से फॉलो कर रही थी ना, मैंने उसमें से कुछ भी नहीं किया और फिर मैं रोने लगी। और फिर थोड़ी देर बाद मैंने वर्कआउट किया, बुक्स पढ़ी और मैंने अपना पूरा डेली रूटीन फिर से फॉलो किया और उसी के दो घंटे बाद मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो हमेशा से मैं इतनी consistent नहीं थी, मैं हर चीज़ को अपने ऊपर हावी होने देती थी। आज से पाँच साल पहले जब मैं यूट्यूब पर आई थी तो मैं अपने कंटेंट में बहुत कमियां ढूंढा करती थी। जो भी जो कमियां थी जो मैं ठीक कर सकती थी, मैं हर कमी को ठीक करने की कोशिश करती थी और जो भी नए स्किल्स थे उनको सीखने की कोशिश करती थी। लेकिन सिर्फ एक चीज़ थी जो मैं नहीं कर पा रही थी और वो थी consistency. मैं उस वक्त ये समझ चुकी थी कि there is a missing piece जो मुझे रोक रहा है अपने जीवन में आगे बढ़ने से, और वो है consistency. मैं रोज़ ये सोचा करती थी कि हाँ मैं वीडियोस बनाऊंगी, मैं दस दिन डालूंगी, तीस दिन डालूंगी, सौ दिन डालूंगी, लेकिन मैं कुछ ही दिनों बाद गिव अप कर देती थी। मुझे ये समझ नहीं आता था कि बाकी लोग कैसे इतना consistent रह पा रहे हैं, कैसे ये वीडियोस डाल रहे हैं। मेरी लाइफ में इतने सारे इश्यूज आ रहे थे और मैं उनको डील करते करते अपनी लाइफ को बिल्कुल भी बैलेंस नहीं कर पा रही थी। लेकिन मुझे इतना पता था कि अगर मुझे आगे बढ़ना है तो मुझे consistency की जो कमी है वो पूरी करनी पड़ेगी। और मैंने इसी वजह से यूट्यूब के ढेर सारे वीडियोस देख डाले कि consistent कैसे रहना है, कैसे रहना है, लेकिन मैं consistent नहीं बन पा रही थी, क्योंकि जो वो चीज़ मुझे फॉलो करने के लिए बोल रहे थे उस चीज़ को फॉलो करने के लिए भी discipline और consistency की बहुत ज़रूरत होती है। लेकिन मैं disciplined होने की जगह हर रोज़ एक मोटिवेशन वीडियोस देखकर सोचा करती थी कि हाँ मेरे अंदर consistency आ जाएगी, अब मेरे अंदर मन कर रहा है मुझे कंटेंट बनाने का, मुझे मन कर रहा है कि मैं जो करना चाहती हूँ उसे करने का। बट हर रोज़ कोई वीडियो देख के मोटिवेट होकर कंटेंट बनाने से consistency बिल्कुल भी नहीं आई मेरे अंदर। मैं आज मोटिवेट थी, कल मैं बर्न आउट हो जाती थी। कल मुझसे किसी ने कुछ कह दिया तो मैं दुखी होकर बैठ जाया करती थी, ना मैं खाना खाती थी, मैं डिप्रेस हो जाती थी। मुझे लगता था कितना सारा भार मेरे ऊपर है, मैं कैसे सब कुछ करूंगी, और मैं अपसेट होकर बैठ जाती थी। जब मैंने फिर खुद से ही बहुत सारे जब एक्सपेरिमेंट्स किए मैं कैसे consistent रह सकती हूँ, तो मेरे को एक बहुत अच्छी ट्रिक पता चली और वही ट्रिक मैं आप लोगों को बताऊंगी। जब आप वो ट्रिक समझ जाएंगे ना तो आप दुनिया के उन एक परसेंट लोगों में आ जाओगे जो एक्चुअल में अपने लिए consistent रहते हैं, जो अपने लिए disciplined रहते हैं और जो सक्सेसफुल होते हैं। तो हाँ, ये वीडियो उन लोगों के लिए बिल्कुल नहीं है जो आलसी हैं और जो करना नहीं चाहते, कुछ नहीं लगता है कि हाँ बस discipline हम में आ जाए तो बिल्कुल नहीं हो पाएगा। उन लोगों के लिए ये वीडियो बिल्कुल भी नहीं है। तो ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनके अंदर कुछ करने की चाहत है, जो डिटरमाइंड है अपने गोल्स को लेकर, लेकिन बस उनके बीच उनके और उनके गोल्स के बीच में ये consistency आ जाती है। जब भी वो कुछ करते हैं और कंटिन्यूस उस काम को करने की जब कोशिश करते हैं तो बर्न आउट हो जाते हैं। करते करते जब उन्हें रिजल्ट नहीं मिलता तो वो अपसेट हो जाते हैं और अपने आप को ही उल्टा सीधा बोलने लगते हैं, अपने काम के लिए ही उल्टा बोलने लग जाते हैं और गिव अप भी कर देते हैं। तो हाँ, तो जल्दी से अब शुरू करते हैं इस बारे में। तो सबसे पहले जो मुझे लगता है कि consistent रहने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो है ना, वो इमोशनली स्ट्रांग बनना है। अब मैं ये लाइन बोल दूंगी आपको कि आप इमोशनली स्ट्रांग बन जाइए, तो आप नहीं बन पाओगे कहने से मेरे। आप कहोगे ठीक है इमोशनली स्ट्रांग तो बनना है, लेकिन आप इमोशनली स्ट्रांग भी कैसे बने?
तो जब मुझे प्रॉब्लम हो रही थी consistent रहने में, तो मैं और क्रिएटर से बात किया करती थी। जब मैं उनसे पूछा करती थी कि यार तुम रोज़ वीडियो बनाते हो, तुम थकते नहीं हो, तुम गिव अप में कैसे नहीं करते हो, तुम क्या प्लान करते हो वीडियो बनाने से पहले, तुम्हारी प्रोसीजर क्या है, आखिर सीक्रेट क्या है, तुम कैसे रोज़ वीडियो बना पा रहे हो। तो उन्होंने पता है बहुत सिंपल बात एक बस बोली मुझे कि जब हमें वीडियो बनानी है तो बनानी है, कुछ है ही नहीं इसके आगे पीछे। और मैंने एक टैग बर्नर की एक वीडियो देखी थी जिसमें टैग बर्नर ने कहा था,
हमारे साथ एक पर्सन काम करता उसने कि आप consistent कैसे हो। मेरा ये उससे क्वेश्चन था कि आप कब वीडियोस बनाते हो, क्योंकि वो भी वीडियोस बनाता था। तो उसने बोला जब मेरा मन करता है। मैंने बोला जब मन नहीं करता तब क्या करते हो? वो तो तब नहीं बनाता। मैंने बोला जब मेरा मन नहीं करता मैं तब भी बनाता हूँ।
मैंने ऐसी एक नाज डेली की वीडियो देखी जब नाज डेली ने कहा था कि जब मैंने एक हज़ार वीडियो बनाने का डिसीजन लिया था तो मैंने कहा था अगर हम में से कोई मर भी जाए तो भी उस दिन वीडियो बनेगी। तो ये इतने हार्श डिसीजन जब लोग ले रहे थे, जहाँ मैं छोटी सी बात पर वीडियो बनाना ही छोड़ देती थी, वहाँ लोग अपने इमोशंस को ही अब साइड से हटा रहे थे। तो मुझे लगा यार ये लोग तो बिल्कुल इमोशन लेस हैं क्या, तो ऐसे तो यार बिल्कुल मैं तो ऐसा नहीं बनना चाहती हूँ। लेकिन एक्चुअल में ये होता क्या है, कैसे हम अपने इमोशंस को साइड में करते हैं और क्यों करते हैं? क्या इमोशंस की कोई वैल्यू नहीं है? क्या इमोशंस हैं हमारे जो हमें रोक रहे हैं उस चीज़ में आने से? तो आखिर ये है क्या इनका सीक्रेट, उनके इमोशंस वाला सीन क्या है? तो जो हमारी पहली चीज़ है वो हमें यही सीखनी है, how to control our emotions. एक सिंपल सी बात, मैं एक लड़की हूँ, अगर मैं अपने इमोशंस कंट्रोल कर सकती हूँ ना, तो मुझे लगता है कि दुनिया का हर कोई इंसान अपने इमोशन कंट्रोल कर सकता है। तो मैं कैसी हूँ, अगर मुझे गुस्सा आ रहा है तो मैं गुस्सा करती हूँ, अगर मैं रोना चाहती हूँ तो मैं रोती हूँ, मैं दुनिया के सामने रोती हूँ, दुनिया के सामने हंसती हूँ खिलखिलाकर, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई मेरे बारे में क्या सोच रहा है। तो मैं अपने इमोशंस को इतना ज़्यादा ओपनली एक्सप्रेस करने वाली लड़की, आज जब मुझसे किसी ने कुछ कह दिया, मुझे हर्ट हो गया, और फिर दो सेकंड बाद मैं फिर से ओके हो गई, अपना काम करने के लिए तैयार हो गई। आखिर कैसे कैसे बनते हैं ऐसे कि हमें हमारे काम के बीच हमारे इमोशंस ना आए। तो एक्चुअल में इस बात का रियलाइजेशन मुझे इस चीज़ से हुआ था कि बहुत बार ऐसा हो चुका था मेरे साथ कि मैं मैं जब काम करने की सोचती थी तो मेरे जो इमोशंस थे, जैसे मन नहीं है काम करने का, सबसे ज़्यादा बीच में आता था मेरा मेरा मन नहीं है काम करने का, क्या करूँगी मैं ये काम करके, ऐसे मेरा मूड ख़राब होता था उन बातों से। और मैं क्या करती थी, मतलब छोड़ देती थी उस दिन काम करना कि आज मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, आज थोड़ी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं लग रही मुझे, ऐसा मतलब खुद से ही मुझे ऐसा फील होता था और जिसकी वजह से मैं अपना काम करना छोड़ देती थी। पर फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि अगले दिन मेरा मन कर रहा है करने का काम, अगले दिन मैं ठीक हो गई हूँ, अगले दिन सब कुछ ठीक है। लेकिन क्या ठीक नहीं है अगले दिन पता है? अगले दिन ये ठीक नहीं था कि जो मेरा वक्त था वो जा चुका था। आज मेरे इमोशंस ठीक हैं लेकिन वो वक्त तो चला गया ना। क्या पता मेरा आगे अगले सौ दिन तक मेरा मन ना करे मेरा काम करने का, तो क्या मैं अपने जीवन के सौ दिन खराब कर दूंगी जस्ट because का मेरा मन नहीं कर रहा। तो जब मैंने रियलाइज़ किया ना, और मैंने सोचा कि मैं नौकरी करती थी, जब भी बहुत दिन ऐसे आते थे जब मेरा नौकरी पे जाने का मन नहीं करता था, लेकिन तब भी मैं वो काम करती थी। क्यों? क्योंकि मुझे मेरे ऊपर प्रेशर था। लेकिन आज जब मैं अपने लिए काम कर रही हूँ तो मेरे ऊपर कोई प्रेशर नहीं है। हम सोचते हैं कि यूट्यूब पे काम करना like being your own boss. Boss आसानी से नहीं बनते, बॉस को बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट बनना पड़ता है। बॉस को अपने काम के लिए खुद रोज़ सुबह उठ के तैयार होना पड़ता है कि हाँ हमें आज काम करना होता है। हमें अपने काम की पहली प्रायोरिटी रखनी होती है। ये नहीं कि मेरी किसी से लड़ाई हो गई तो मेरा आज मूड ख़राब हो गया तो मैंने आज काम छोड़ दिया। नहीं, चाहे दो मिनट पहले कुछ भी हो उससे कोई मतलब नहीं। आज आप कैमरे के सामने हो, now you are YouTuber, आप अपने काम करना है, अपना काम करोगे। ये इमोशन आपको अपने अंदर लाना पड़ता है। अब ये कैसे आपको अभी कैसे आएगा? अब भाई ये वाली बात मैंने आपको पूरी बता दिया कि आपको जब मुझे बात रियलाइज हुई थी ना कि मेरा जो वक्त है वो चला जाएगा, उसके बाद फिर क्या होगा। मैंने एक दिन वीडियो नहीं बनाई तो मेरी consistency वहीं टूट गई, तो मेरा काम वहीं छूट गया, तो फिर इससे ही फिर से मेरा वो रूटीन टूट गया, मेरा मेरा consistent रहना ही बेकार हो गया। ठीक है, तो आखिर अब मैं consistent कैसे रहूँ? जब अगर मुझे रोज़ वर्कआउट करना है, चाहे तो मुझे रोज़ गर्म पानी पीना है, अगर मुझे रोज़ बुक्स पढ़नी है, तो ये भी तो consistency होती है। अगर मैं इनमें से भी रोज़ ना पढ़ के मैं एक दिन छोड़ दूँ उस चीज़ को, तो क्या मैं consistent हूँ? लेकिन हम कैसे उस चीज़ में consistent रह सकते हैं? हम रोज़ ब्रश करते हैं, मैं तो करती हूँ, तो क्या हमसे कोई कहता है? क्या हम प्रेशर फील करते हैं जब हम ब्रश करते हैं? तो क्या हमें लगता है ओ my God brush करना पड़ेगा? नहीं, हमें हैबिट है ब्रश करने की। तो दूसरी चीज़ हमें क्या करनी है, create that habit. तो अब उस चीज़ को हम हैबिट कैसे बनाएं, अब हमें ये चीज़ सीखनी है कि पहले तो कहता है अपने इमोशंस को कंट्रोल करना है। दूसरी चीज़ क्या है, कैसे अपने इमोशंस को कंट्रोल करना है, by doing that thing every single day. अब भाई वो तो हम सीख रहे हैं, अब उस काम को अगर हम रोज़ कर लेंगे तो फिर प्रॉब्लम ही क्यों आती है? फिर हम consistency तो होती है रोज़ काम करना, तभी तो हैबिट बनती है वो चीज़। तो उस चीज़ के लिए अब हम कैसे उस काम को रोज़ कर पाएँ। अब देखो, मैं अगर ये सोचती हूँ कि भाई मैं ना रोज़ आधा घंटा वर्कआउट करूँगी, रोज़ आधा घंटा वर्कआउट, तो मैं कितने ही दिन कर पाऊंगी? मैं एक दिन कर लूँगी, दो दिन, दस दिन, ज़्यादा से ज़्यादा जो बहुत ज़्यादा मैं disciplined अगर बनना चाह रही हूँ तो मैं कर लूँगी, या मेरे ऊपर कोई और जिम्मेदारी नहीं है, सिर्फ वर्कआउट ही करना है तो मैं कर सकती हूँ, दस दिन, बीस दिन, तीस दिन शायद। But can I do that for life time? वो तो सिर्फ एक discipline बंदा ही कर पाएगा ना। तो इसलिए अब हम जब उस चीज़ को हैबिट बनाना है तो बिल्कुल छोटे से शुरुआत करो। छोटे से शुरुआत का मीन, अगर आपको व्लॉगिंग करना है ना, मान लो आपको यूट्यूब बनना है, आपको रोज़ व्लॉगिंग करना है, तो इतने छोटे शुरुआत करो कि सिर्फ हमारे पास रोज़ ना बस कैमरा खोल के बैठना है रोज़। इससे कोई मतलब नहीं है वीडियो बन पाती है कि नहीं बन पाती है, या फिर अगर आपको स्क्रिप्ट राइटिंग करनी है तो आप स्क्रिप्ट राइटिंग हर रोज़ लिखो, हर रोज़ लिखो विदाउट एनी गैप। कि आपको सुबह उठ के बस लिखने का मन है, अपने लिख दी, बस कुछ भी लिख दी, अच्छी बुरी कोई मतलब नहीं है, because हमें रिजल्ट नहीं चाहिए हम, क्योंकि जब कोई काम हम अच्छा करना चाहते हैं ना तो हम अच्छा इसलिए करते हैं क्योंकि हमें रिजल्ट चाहिए होता है। पर यहाँ पर हमारा रिजल्ट क्या है, क्रिएटिंग ए हैबिट, और हैबिट अच्छी और परफेक्शन से नहीं बनती, हैबिट बनती है बिना किसी रिजल्ट की सोचे। अगर मैं ये वीडियो बना रही हूँ, शायद ये वीडियो इतनी अच्छी ना बने, मैं इस वीडियो के पीछे ऑब्सेस हो जाऊंगी कि नहीं यार उसकी वीडियो बहुत अच्छी है तो हटाओ इस वीडियो को, दूसरी वीडियो बनानी है। नहीं, तो मैं क्या करूँगी, मैं परफेक्शन को बिल्कुल हटा दूंगी। I don't care video कैसी बन रही है, I don't care. ऐसे ही जब मैं बुक पढ़ती हूँ, I don't care मैंने बुक कितनी पढ़ी, मुझे नहीं चैप्टर पढ़ने एक हर रोज़ नहीं पढ़ना, क्या पता कभी कभी मैं एक पैराग्राफ पढ़ के छोड़ देती हूँ क्योंकि मेरा मन नहीं था। लेकिन मैंने क्या किया, I wanted to create the habit, तो इसलिए मैंने उसको उठाया अपने हाथ में, मैंने बुक खोली और मैंने उसका एक पैराग्राफ पढ़ा। तो उससे क्या होता है, मैं टिक कर देती हूँ, या I read the book, बस हो गया। आज मेरा मन नहीं है मेडिटेशन करने का, जो मैं आधा घंटा करने की सोचती हूँ उनमें नहीं कर सकती, लेकिन मैं क्या करती हूँ, पाँच मिनट मेडिटेशन करी सिर्फ नाम करने के लिए कि हाँ जी हमें नाम करना है, हमने आज किया है, तो मैं कर देती हूँ। और ऐसे ही नाटक करते करते सात महीने निकल चुके हैं। आज मैं एक्सरसाइज आधा घंटे करती हूँ, आज मैं मेडिटेशन दस मिनट करती हूँ, मैं दस मिनट से ज़्यादा भी नहीं कर पा रही हूँ <laughs> ठीक है। आज मैं एफर्मेशन सुनती हूँ दस पंद्रह मिनट तक। मैं रोज़, मैं सात आठ महीने से ज़्यादा हो चुका है मैं गर्म पानी पी रही हूँ रोज़। मैं बुक्स पढ़ते पढ़ते मैंने आठ बुक्स पढ़ ली हैं, जो मैं कहाँ शुरुआत मैंने कहाँ एक से बुक उठा के पैराग्राफ पढ़ने से करी थी, आज मैं बुक्स की बुक्स पढ़ के बैठी हुई हूँ इतने सारी। कैसे कैसे पढ़ती हूँ मैं इतनी सारी बुक्स, कैसे मैं, जबकि मुझे इंटरेस्ट भी नहीं आ रहा कभी कभार, मुझे बोरिंग लग रही है बुक्स, फिर भी मैं पढ़ रही हूँ उन्हें। कैसे पढ़ रही हूँ, कितना ऐसे discipline कैसे आ रहा है मेरे अंदर, क्योंकि मैंने स्टार्ट छोटे से किया। तो हमेशा जब आपको किसी चीज़ की हैबिट बनानी है सो स्टार्ट स्मॉल। ये देखो क्या तुम आज जो कर रहे हो, क्या तुम ये सोच रहे हो कि भाई आज तो मैं पांच वीडियो बना लूंगा, या फिर भाई मैं आज बहुत बड़ी वीडियो बनाऊंगा, या आज मैं बहुत सारा कुछ ये करूंगा। नहीं, हमें नहीं सोचना है ऐसा हमें कितना बड़ा करना है कितना छोटा करना है, नहीं, हमें बस इससे मतलब है कि आज हमने काम किया या नहीं किया। क्या आज मैंने स्क्रिप्ट राइटिंग, मेरा लिखना रोज का काम है ना, तो मैंने आज स्क्रिप्ट राइटिंग लिखी कि नहीं करी। आज मुझे ब्लॉगिंग का रोज, मेरे को रोज वीडियो बनानी है, ऐसे मेरा टारगेट ये है, तो आज मैंने वीडियो बनाई या नहीं बनाई, मुझे इससे मतलब है। मुझे ये नहीं कि मेरी वीडियो अच्छी बननी चाहिए, मेरी वीडियोस पे इतने व्यूज आने चाहिए। I don't care, I do not look for the results, result will automatically come to me, क्योंकि यही तो रिजल्ट की खासियत है यार। अगर मैं रोज़ पढ़ाई करूँ, रोज़ मैं एक चैप्टर पढ़ रही हूँ बुक का, तो क्या मेरे अच्छे मार्क्स नहीं आएंगे एग्जाम में? तो इसलिए मुझे क्या करना है, मुझे ये नहीं सोचना कि आज मुझे एक चैप्टर पढ़ना है, नहीं, मुझे क्या सोचना है, आज मुझे बस बुक खोलनी है बस। और ये नहीं कि तुम अब सोचोगे तो मैं अब अब तुम सोचोगे भाई वही तो मन नहीं करता, कभी कभार तो कभी कभार तो मन ही नहीं करता कुछ करने का, मन करता बस पड़े रहो। अब फिर उसका क्या करें, अगर तुम्हें लग रहा है कि हाँ अभी तो तुम्हें लगेगा हाँ ये टू सेकंड रूल टाइप से हो गया कि बस सोचो कि हाँ हमें बस बुक खोलनी है, तो ये तो हमें अच्छा लग रहा है सुन के बड़ा, पर लेकिन वो दो सेकंड के लिए भी करने के लिए कैसे मोटिवेशन आए, कैसे discipline आए वो दो सेकंड के करने के लिए भी, तो तब तुम्हें उस वक्त पता है क्या कहना है खुद से, जब तुम ये सोचो ना कि नहीं यार मेरा मन नहीं है आज, तो बस खुद से ये पूछो अगर आज मन नहीं है तो पिछले उन दिनों तुम क्यों कर रहे थे ये काम, क्यों तुम इतने दिनों से उस काम पे मेहनत कर रहे हो जो इस काम को करने, करने का तुम्हारा आज मन नहीं कर रहा, क्यों हम इतने टाइम से इस पे काम टाइम वेस्ट कर रहे हैं फिर अपना, जब वो काम आज हमारा इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है कि आज हमारा मन नहीं कर रहा तो हम वो काम को नहीं कर रहे हैं।
तो इसलिए स्टार्ट फ्रॉम why. तो इसलिए खुद से पूछो और खुद को ही जवाब दो। कोई और तुमसे कहने वाला नहीं आने वाला है कि तुम्हें क्या करना है और क्यों करना है। इसका जवाब तुम खुद को दो। और जब तुम ये सब चीज़ें ऐसे करोगे ना, जब तुम खुद को बोलोगे कि हाँ मुझे ये काम क्यों करना है। मैं कुछ दिन पहले जब सो सो के मैंने सोचा मैं उठूंगी जल्दी, तो जल्दी क्या मतलब मैं आठ बजे उठूंगी सोच रही थी, और मैं लेटे लेटे मेरी थोड़ा सा लगा थोड़ा सा चलो और थोड़ा सो लेती हूँ। फिर क्या हुआ, आ, मैंने सोचा सोचा चल कोई नहीं आधा घंटा और सो लेती हूँ, क्या हो जाएगा, थोड़ा सी नींद सी आ रही है सोच के मैं आधा घंटा मैंने ऑलरेडी डिले कर दिया। पता है मैंने खुद को क्या बोला, living a mediocre life is a choice. जो आज मैं चूज़ कर रही हूँ कि हाँ थोड़ी देर और सो लेती हूँ, वही चीज़ मुझे आगे जाके मीडियोकर बनाएगी और मैं जो अपना भविष्य जो देखती हूँ, जो चाहती हूँ, वो मुझे बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। हमारे एक्शंस होते हैं ना, उन्हीं से रिजल्ट मिलता है, सोचने से कभी रिजल्ट नहीं मिलता। दुनिया में इतने सारे लोग हैं जो कुछ करना चाहते हैं लेकिन फिर भी क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि वो एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, वो नहीं कर पा रहे हैं। तो अगर आपको रोज़ सुबह उठना है ना कुछ करने के लिए, तो हम रोज़ हर रोज़ अपने आप को बस यही बात बोलो कि हाँ मैं ये काम क्यों कर रहा हूँ, why am doing that. जब तुम खुद को इस बात का वाई का जवाब दोगे ना, तुम्हारे अंदर वो करने की रोज़ डेडिकेशन आएगी, रोज़ मोटिवेशन आएगी। और जब करते करते जब तुम्हें ऑलरेडी दो तीन महीने से ज़्यादा हो चुका होगा ना, तो तुम ये सोच के ये काम करना नहीं छोड़ोगे कि अगर मैंने आज ये काम करना छोड़ दिया तो मेरे दो महीने की जो consistency थी वो पूरी ख़राब हो जाएगी। तो ये चीज़ आपको और भी ज़्यादा फिर आगे चलने के लिए मोटिवेट करेगी। हम कहीं जाते हैं और चलते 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 जब बहुत ज़्यादा आगे आ जाते हैं, तब हम ये सोचते हैं कि यार अब मैं इतना दूर चल के आ गया हूँ, there is no going back, अब हमें आगे ही बढ़ना है। ये वाली जो फीलिंग आ जाती है ना जब करते करते, तो हम अपनी consistency को फिर नहीं तोड़ते हैं, फिर हमें उसमें मज़ा आने लग जाता है। और ऐसे करते करते ही वो चीज़ हमारी एक हैबिट बन जाती है। फिर हमें क्या फील होता है कि यार आज नहीं, मन भी करेगा ना तुम्हारा, ऐसा तुम बर्नआउट नहीं होगे, बर्नआउट हो गए डेफिनेटली हो गए, फिर लगेगा छोड़ यार मैं नहीं कर रहा, मेरा मन नहीं है, मुझे नहीं करने का मन कर रहा आज, मेरा मन नहीं है, मेरा मूड ख़राब है। फिर लगेगा यार फिर क्या करें, मज़ा नहीं आ रहा, मतलब तुम्हें मज़ा नहीं आएगा पूरे दिन, तुम बोरिंग फील होगा, तुम्हें डिप्रेस फील होगा। और हम डिप्रेस तभी फील करते हैं जब हम कोई कुछ कर रहे नहीं होते हैं। कभी करने वाला आदमी कभी डिप्रेस फील कर ही नहीं सकता। जो इंसान रोज़ मेहनत कर रहा है ना वो डिप्रेस नहीं होता कभी भी, और जो इंसान कुछ नहीं कर रहा ना वो उसी दिन डिप्रेस हो जाएगा। तो consistency के लिए हमें बस यही सारी चीज़ें कर रहे हैं जो मैंने तुमको बताई हैं, और बस यही सारी सीक्रेट्स हैं। इसके अलावा जितना डीप ले जाकर मैंने सब चीज़ें सोच के करी है ना, और यही सारी चीज़ों को जब मैं फॉलो करती हूँ, सिर्फ और सिर्फ यही चीज़ें मुझे consistent रखती हैं। और अगर तुमने ये चीज़ें कर ली तो दुनिया में कोई भी तुम्हें नहीं रोक सकता जो चाहने से जो तुम चाहते हो। सो I hope मेरी वीडियो से आप लोगों की हेल्प हो और आप भी consistent बन पाओ। एंड चलो अब नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। Till then take care, bye bye.